हरे कुष्णा राधे राधे भगवान श्रीक्टुष्ट ने स्वेम कहा है कि मनुशे का जीवन केवल उसके कर्मों पर चलता है जैसा कर्म होता है वैसा उसका जीवन होता है और कार्टिक का ये पावन महिना अच्छे कर्म अरजित करने का सबसे आसान तरह करें आज आपको काटिक महीने की कहानी में फगवान रायदा मोदं की एक बहुत ही सुदर कहानी बताती हो प्रेम से मन से भाव से सुनगा एक समय की बात है एक छोटी सी लगी थी । जो कार्टिक स्यान करती थी। गाओं की सभी ओरतों के साथ मंदिर जाती कार्टिक महत्तम और कार्टिक की कहानिया सुनती। मन से भाव पूजा पाग भजन की इतन करती। उसके पिता खेट में काम करते थे और उसकी माता का स्वर्गवाथ बहुत समय पहले हो गया था वह बिलकुई अकेली थी घर में तो उसे पताने वाला कोई भी नहीं था तो वह जो सीखती मंदिश से सीखती एक समय जब कार्टिक का महीना पूरा होने वाला था तब सब औरते ना कहने लगी कि पूनमाशी आने वाली है कार्टिक पूनिमा गंगा जी जाएं या यमना जी जाएं या हरी द्वार हो करा है अब पंड़ाजी थे मंदिर में वो बोले कि पूनमाशी को कार्टिक उद्यापन पर भगवान राइदामोदर को जिमाओ अब वो चोटी में बैजनती माला पर हाथ में पितामबर चत्र बुजधारी ऐसे हैं हमारे भगवान राइदामोदर अब उस चोटी लड़की के मन मंदिर में भगवान राइदामोदर के चवित थापितों गए वो हर समय उनके बारे में सोचने लगे धीरे धीरे समय बीता पूनमाशी का दिन आया उसने भगवान राइदामोदर को जीमाने के लिए पढ़िया रसोई बनाए अपने चोटे नन्ने हातों से हना अकेली बनाना यह भी बहुत बड़ी चरित है अब भगवान को बुलाने के लिए मंदिर में गए और बोली आओ मेरे भगवान आओ मेरे कर बढ़िय जीमो खाना खाओ बहुत देर वास लागाती रहे कोई नहीं आया अब उसने सोचा कि मंदिर में भगवान नहीं है शायद भगवान पूरा दिन मंदिर में बैठे बैठे ठक जाते होंगे इसलिए शहर गुमने गए होंगे अब वो मंदिर से पैदल पैदली शहर पहुच लगाने लगी तक कोई सामने नहीं आया उसने सोचा शायद भगवान घूमने के जंगल गए होंगे वो लड़की शहर पे जंगल गए भगवान को पुकारती रही पर कोई नहीं मिला अब वो जंगल से पहड़ों पर चड़ने लगी और बोली भगवान कहा हो मिलते क्यों अब उसने बोला कि भगवान मैं आपके बिना तो घर अके लिए नहीं जाओंगे वापक घर जाने से तो अच्छा है कि मैं पहार से नीचे कोच जाओं और यह कहकर वो लड़की रोने लगी भगवान को बुराने लगी सुभा से शाम हो गई उस लड़की ने भी एकन का द प्रकट हो गई और बोले कि कि चल देटा मैं तेरा भगवान हो तू मुझे जिमादे लड़की बोली कि नहीं तुम मेरे भगवान नहीं हो अब ब्रहमन बोले कि अच्छा तेरे भगवान कैसे है उसने का मेरे भगवान तो मोर मुकट वाले गल्यमें बेजंती माला पहने हाथ में पिताम बढ़ लिए हुए चदर भुझधारी है अब ब्रामन बोले अच्छा ऐसे है तेरे भगवान हाँ ऐसे है मेरे भगवान अब लड़की बोली अब भगवान ने लड़की के ताम ने अपना चदर भुझ रूप दिखाया अब लड़की परी खुश होगे और कि हाँ तुम ही हो मेरे भगवान अब लड़की आगे आगे और लड़की आगे आगे भाग पाके चल रही है और भगवान उसके पीछे पीछे भागते भागते संकी सही लिया बोली कि मेरे घर मेरे भगवान आई है पूरे गाउं में से सिर्फ एक औरत को भगवान के दश बाटी सब एक खड़े के खड़े रहे जिनके भागे में भगवान के दर्शन लिखे थे उन्हें हो गए और जो पापी थे वो एसे ही रहे गए हादा हे राइदा मोदर भगवान जैसे अपने लड़की को दर्शन दे जैते ही इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भटते सभी को दर्शन देना सब के मन की इच्छा पूरी करना तोलर आय दामोदर भगवान ने की जै मोर मुकट बंसी वाले की जै एक बात कहती हूं याद रखना अच्छे लोगों की भगवान श्रीक्रिष्ण परिक्षा बहुत लेते हैं पर साथ नहीं छोड़ते और बुरे लोगों को श्रीकृष्न बहुत कुछ देते हैं, पर साथ नहीं देते हैं कि Chinese चाहते हैं कि भाई यह तल्यूप में भसा रहा है और मेरे से दूर रहे अगर आप भी श्री कृष्ण का साथ चाहते हो तो कार्टिक महीने में अधिक से अधिक नान दान व्रज्जा पाते करो अगर कार्टिक महीने के ये कहानी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा शेर करो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब थैंक यू, हरी कृष्णा